हेलो पीपल, कैसे हो आप लोग? सो एक बहुत ही अमेजिंग प्रॉब्लम मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, functional equations. फंक्शनल इक्वेशन पिछले दो तीन सालों में काफी अच्छे से आ रही है और एक स्पेसिफिक केस होता है फंक्शनल इक्वेशन का जिसके अंदर फंक्शनल इक्वेशन ऑपरेट करती है इस डोमेन पर। देखिए डोमेन क्या दे रखा है यहाँ पे, इंटीजर्स, और कोडोमेन भी इंटीजर्स दे रखा है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को हम ध्यान से पढ़ते हैं। Let f x z to z be a function that satisfies f of x plus f of y equal to f of x plus y minus xy, and if f of 7 is equal to 21, then z is a set of integers. फिर चार ऑप्शंस दे रखे। अब इस क्वेश्चन के अंदर ऑब्वियसली क्या किया जाए, देखो अलग-अलग तरीके होते हैं फंक्शनल इक्वेशन को सॉल्व करने के। कुछ होते हैं स्टैंडर्ड, जैसे अगर मान लीजिए ये नहीं होता तो ये कॉची इक्वेशन बन जाती ना, Cauchy linear, Cauchy functional equation का सोल्यूशन क्या होता है, f x equal to k x. ये कब होता जब ये नहीं होता, बट ये है, ये है, ठीक है। फिर उसके अलावा एक और अप्रोच जो होता है वो होता है y को h रख के f डैश x बनाने का, है ना, जो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में हम लोग यूज करते हैं। बट ये एक बहुत अमेजिंग टाइप की है जिसके अंदर ये दे रखा है let z to z be a function that satisfy. तो अब मैं क्या करूंगा, ध्यान से देखना, मैं y को वन पुट कर देता हूं, ठीक है, और मैं टेलीस्कोपिक यूज करूंगा इसके अंदर। देखो f of x plus f of one, ये कोई कांस्टेंट वैल्यू होगी, f of x plus one minus x, ठीक है। तो अब आप देखो f of x plus one minus f of x is equal to x plus f of one आ गया। उसके अलावा अगर आप x equal to y equal to zero डालोगे, x equal to y equal to zero तो डाल के देखते ही हम लोग इसमें two f zero is equal to f of zero आ गया, which means f of zero is equal to zero. F of zero zero आ चुका है। अब यहां पे देखिए f of x plus one minus f x, x plus f one. अब मैं x की वैल्यू क्या है ना, वन डालता हूं, तो ये देखो कितना हो गया, f of two minus f of one is equal to one plus f of one को मैं a मान लेता हूं, इसको मैं a बोल रहा हूं, ठीक है। फिर x को टू डालेंगे तो f of three minus f of two is equal to two plus a, और ऐसा मैं x इक्वल टू सिक्स तक डाल रहा हूं। आपको चमक जाएगा मैं सिक्स तक क्यों डाल रहा हूं, क्योंकि मुझे f ऑफ सेवन दिया हुआ है, f ऑफ सेवन गिवन है ना, f ऑफ सेवन गिवन है सिक्स प्लस ए। अब इन सबको मैं ऐड कर देता हूं, तो देखो बारिश मेथड हो जाएगा। तो f of seven minus f of one is equal to one से लेकर सिक्स तक का सम twenty one plus six a, ये भी ए है, ये 21 दे रखा है, तो 21 से 21 cancel, 7a is equal to 0, तो ए की वैल्यू 0 आ गई। मतलब जो आपका एफ ऑफ 1 है ना वो 0 आ जाएगा। अब आप देखो एफ ऑफ 0 आपका 0 आ गया, एफ ऑफ 1 आपका 0 आ गया। अब आप सोच के देखो, अगर मैं इसको आगे तक एक्सटेंड करता तो जो एफ ऑफ एन है ना, देखो एन तक, वो 1 से लेकर एन माइनस वन तक का सम आता ना, 1 से लेकर देखो एन माइनस वन तक का सम आता, तो मेरा इन जनरल एफ एन क्या आ गया, n into n minus one by two. Triangular numbers आ गए ना, ट्रायंगुलर नंबर्स आ गए। अब अगर मैं दिमाग लगाऊंगा तो इसकी जो रेंज आती है ना वो ये आती है। अब देखो आप, क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है? क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है? नहीं है, तो ये इनटू फंक्शन हो गया, राइट। इनटू फंक्शन तो हो ही गया ये, है ना। एक तो ये हो गया। उसके अलावा आपको मैनी वन और वन वन चेक करना था। एफ ऑफ जीरो आपका वन है और एफ ऑफ वन भी वन है, दो इंटीजर्स पर सेम वैल्यू आ रही है, तो क्लियर कट इसको मैं बोल सकता हूं ना कि ये मैनी वन है, this is a many one thing. तो बेसिकली जो एक थॉट प्रोसेस यहां पे आपको डेवलप करनी है ना, अगर आपका डोमेन को डोमेन इंटीजर्स है तो ये टेलीस्कोपिक वाली जो थॉट प्रोसेस है ना वो आपको यूज करनी पड़ेगी। Basically it is a sequence and series question. JEE advance के अंदर मैंने आप लोगों को बता रखा है कि sequence and series, कैलकुलस, ये सब मिक्स करके आप लोगों से प्रॉब्लम्स पूछी जा सकती है, और वही एप्लीकेशन मैंने आप लोगों को बताया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, f x is into and many. So guys, अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको आप लोग शेयर करना, और बाकी जो question of the day है वो कंटिन्यू रहता रहेगा। इसी तरह से कोशिश करूंगा और अच्छी अच्छी थॉट प्रोसेस आप लोगों के लिए लेके आता रहूं। Thank you.